यह खबर सोशल मीडिया की है जो आम जनमानस अपने विचार को सोशल मीडिया पर प्रस्तुत करती है। धन्यवाद।
पप्पू जी के 2013 के कर्म 2023 में गले का फांस कैसे बन गए? अक्टूबर 2013 में लालू को चारा घोटाले में सजा मिलना तय था और जुलाई 2013 में Supreme Court ने जनप्रतिनिधि कानून की उस धारा को अमान्य करार दिया जिससे इनकी सजायाफ्ता होने के बाद भी इनकी विधानसभा और लोकसभा की सदस्यता बची रहती थी। चलिए इससे पहले हम आगे बढ़े, आपसे अनुरोध है देशहित में इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, कमेंट में अपने विचार और सुझाव जरूर दें। चलिए शुरू करते हैं। अब लालू को बचाना था तो कपिल सिब्बल ने 30 अगस्त को संसद में कोर्ट के आदेश को नगण्य करने के लिए जनप्रतिनिधि कानून में संशोधन के लिए एक बिल पेश किया। चिदम्बरम ने भी उसकी वकालत की और बिल 13 सितंबर को पास होकर राष्ट्रपति के पास चला गया। 24 सितंबर को अजय माकन ने उस बिल के कसीदे पढ़ने के लिए एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई और अभी वो इसके आधे फायदे ही बता पाए थे कि राहुल गांधी का वहां पदार्पण होता है और वो बिल की कॉपी को ये कहते हुए फाड़ देते हैं कि ये एक वाहियात बिल है। कितने दूरदर्शी है संत राहुल जी की भाजपा के स्टार प्रचारक को हटाने के लिए उन्होंने 9 साल पहले ही रणनीति तैयार कर ली थी। बस इतना कहने भर की देर थी कि सारे मोदी सरनेम वाले ही चोर क्यों होते हैं। रणनीति पूरी अदालत ने अपना काम कर दिया और राहुल का भी काम हो गया शायद 6 साल के लिए, मगर बेचारे लालू और आजम जैसे घुन इसमें बेवजह पिस गए। ललित मोदी, नीरव मोदी यानी सारे चोर और भ्रष्ट सिर्फ मोदी ही क्यों होते हैं? एक पूरे समुदाय को दो लोगों की वजह से भ्रष्ट और चोर कह देना राहुल गांधी को बहुत महंगा पड़ा। पूर्णेश मोदी बहुत बधाई के पात्र हैं, जिन्होंने एक लंबी कानूनी लड़ाई लड़ी और राहुल गांधी पर क्रिमिनल मानहानि का केस किया और आज अंततः राहुल गांधी अदालत के द्वारा दोषी करार दे दिए गए हैं। आज राहुल गांधी ने अपने बचाव में कहा कि मैंने जानबूझकर यह बयान नहीं दिया था, मेरे इरादे खराब नहीं थे, मैं भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ता हूं। चुनावी सभा में मेरे मुंह से यह बात निकल गई, हालांकि मैं कुछ और कहना चाहता था, लेकिन कोर्ट ने राहुल गांधी के इस दलील को नहीं माना और कहा कि आप एक बड़े पद पर हैं, सार्वजनिक जीवन में हैं, आपको बहुत सोच समझकर बोलना चाहिए। हालांकि कोर्ट ने कहा है कि आप लिखित रूप से माफी मांग लीजिए, लेकिन राहुल गांधी के वकील का कहना था कि मेरा मुवक्किल मौखिक रूप से माफी मांग सकता है, लेकिन प्रतिवादी पक्ष ने कहा कि उसे मौखिक माफी नहीं चाहिए क्योंकि इसके पहले राहुल गांधी ने राफेल केस में और दो अन्य केस में अदालत में मौखिक रूप से माफी मांगे हैं, लेकिन फिर भी नहीं सुधरे राहुल गांधी।
को सूरत सत्र न्यायालय ने मानहानि मामले में दो वर्ष की सजा सुनाई है। उनके वकीलों ने पहले ही जमानत याचिका बना रखी थी। अग्रिम जमानत तो होनी ही थी, पर इसका सुखद पहलू यह है कि अब विधि अनुसार उन्हें मुजरिम राहुल गांधी कहा और पढ़ा जा सकता है। इसके पूर्व मामले तो कई चल रहे थे, पर निर्णय न होने से उन्हें सिर्फ आरोपी कहा जा सकता था। हम अदालत के निर्णय का स्वागत करते हैं। आपसे अनुरोध है देशहित में इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, कमेंट में अपने विचार और सुझाव जरूर दें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।